इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
आंवला मुरब्बा और बेल मुरब्बा का Swadeshi organic combo pack. Bel murabba और आंवला मुरब्बा का ये कॉम्बो पैक उच्च गुणवत्ता वाले ताजे बेल और आंवला फल से बना है, जो अपने शीतलक प्रभावों के लिए जाना जाता है। बेल फल में पाचन और वातहर गुण होते हैं, जो पाचन तंत्र को मजबूत करने में मदद करते हैं। और प्रतिदिन आंवले का सेवन और मल त्याग को नियंत्रित करें, एसिडिटी की जांच करें, रक्त को शुद्ध करें, रंग को चमकदार बनाएं और गर्मी के दिनों में भी शरीर को ठंडा रखें। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, आंवला विटामिन सी, आयरन और खनिजों का अच्छा स्रोत है। दो, आंवला प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने में मदद करता है, चयापचय को नियंत्रित करता है, हाइपर एसिडिटी, आंखों की बीमारियों, त्वचा रोगों, अनीमिया और रक्त संबंधी विकारों में मदद करता है। तीन, आंवले का मुरब्बा कब्ज से राहत दिलाता है और कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करता है। चार, बेल फल में एंटीबैक्टीरियल और एंटी परजीवी गुण होते हैं, जो दस्त को कम करने में मदद करते हैं। बेल में मौजूद टैनिन शिगेलोसिस नामक संक्रमण से लड़ने में मदद करता है, जो दस्त और हैजा का कारण बनता है। पाँच, बेल पाचन संबंधी सभी समस्याओं का रामबाण इलाज है। ये गैस्ट्रिक पथ में म्यूकोसा के असंतुलन और ऑक्सीडेटिव तनाव के स्तर के कारण होने वाले गैस्ट्रिक अल्सर को नियंत्रित कर सकता है। छह, बेल कोलेस्ट्रॉल नियंत्रण में मदद करता है और हृदय रोगों के खतरे को भी कम करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।